Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सार्क के बारे में, South Asian Association for Regional Cooperation. अब इस टॉपिक के बारे में हमने रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के अंदर भी इसका एक स्मॉल पार्ट को कवर किया था, बट आज की इस वीडियो में हम डिटेल के अंदर समझेंगे कि सार्क क्या होता है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं सार्क के बारे में, उसके बैकग्राउंड के बारे में, area of cooperation among SAARC nations, objectives of SAARC, principles, significance of SAARC, challenges facing SAARC और लास्ट में हम यहाँ पे देखेंगे कंक्लूजन। तो ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए। तो सबसे पहले आता है आपका सार्क क्या होता है। The Association for Regional Cooperation SAARC is an intergovernmental organisation made up of eight countries. तो ये जो आपका सार्क है ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि यहाँ पे एट कंट्रीज़ को साथ में मिला के यहाँ पे बनाया गया है, जिसके अंदर आता है आपका अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव्स, नेपाल, पाकिस्तान और श्रीलंका। तो ये सभी कंट्रीज़ जो है वो आपकी साउथ एशिया से यहाँ पे देखने को मिलती है। It is established in 1985. SAARC aims to promote the welfare of the people of South Asia and to improve their quality of life through regional integration and economic cooperation. अब इसके अंदर ये बोला जाता है कि इसका जो इस्टेब्लिशमेंट है वो 1985 के अंदर हुआ था और इसका एम क्या है कि ये प्रमोट कर सके लोगों के वेलफेयर को, लोगों की वेलबींग को यहाँ पे प्रमोट करना और साथ में उनकी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को यहाँ पे अच्छा करना। इसके बाद में आता है आपका SAARC को operates through various body including the summit, council of ministers, standing committee, secretariat and specialized body focusing on specific area of cooperation. अब सार्क के अंदर यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बॉडीज़ को देखा जाता है। मतलब सार्क के अंदर यहाँ पे समिट भी होते हैं, काउंसिल्स ऑफ मिनिस्टर्स मतलब मिनिस्टर्स की यहाँ पे मीटिंग्स भी होती है, एक स्टैंडर्ड कमिटी बनाई जाती है, सेक्रेटरीट होती है, यहाँ पे एक अलग तरीके की यहाँ पे डिफरेंट बॉडीज़ को यहाँ पे सेटअप किया जाता है। द समिट हेल्ड एनुअली. अब जो समिट होती है ना वो एक साल के अंदर एक बार तो होती ही है। Is the highest decision making body where leaders of member state meet to discuss and make decision on key regional issues. अब इसके अंदर ये बोला जा रहा है जो समिट होती है ना सार्क की, उसके अंदर जो सभी मिनिस्टर्स होते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के, वो यहाँ पे पार्टिसिपेट करते हैं और यहाँ पे वो डिसीजन मेकिंग करते हैं। कोई भी जो इशू हो रहा है, रीजनल इश्यूज़ हो रहे हैं, उनके लिए वो साथ में मिलके एक मीटिंग करते हैं और उसके अंदर उनके ऊपर वहाँ पे इश्यूज़ जो है उनको देखा जाता है। SAARC promote cooperation in various sector including. अब इसके अंदर ये आता है कि जो सार्क है ना वो किन किन सेक्टर्स पे काम करता है। तो इसके अंदर आता है आपका एग्रीकल्चर हो गया, रूरल डेवलपमेंट हो गया, ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट हो गया, एनर्जी, इन्वायरमेंट, हेल्थ, एजुकेशन। तो इन सभी सेक्टर के अंदर ये जो सार्क है, ये सार्क के मेंबर्स जो होते हैं वो काम करते हैं।
SAARC maintains observer status for countries and organisation outside the region, fostering dialogue and cooperation with external partner. अब इसके अंदर ये बोला जा रहा है कि यहाँ पे एक ऑब्जर्वर स्टेटस जो होता है ना, वो भी यहाँ पे सार्क जो होता है देता है। जैसे कि ये जो एट कंट्रीज़ है ये तो इसकी मेन मेंबर हो गई, बट अगर किसी कंट्री को यहाँ पे ऑब्जर्वर मेंबर बनना है तो वो यहाँ पे बन सकती है, वो उसका एक्सटर्नल पार्टनर के वहाँ पे देखा जाएगा। इसके बाद में आता है आपका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, जिसके अंदर सबसे पहले आता है आपका फॉर्मेशन। फॉर्मेशन सार्क का हुआ था 1985 के अंदर, जिसके अंदर ये बात बोली जाती है कि जब ये हमारा सार्क बना था उसके अंदर यहाँ पे एडॉप्शन किया गया था एक चार्टर का, और यहाँ पे हेड ऑफ the states जो थे इन कंट्रीज़ के उन्होंने वहाँ पे साइन किया था, जिसके अंदर आता है आपका Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. अब इसके पीछे जो आपका रिलेशन कॉन्फ्रेंस होता है वो आता है आपका the idea of cooperation among South Asian countries was initially deliberated in the Asian Relation Conference held in New Delhi. तो सबसे पहले यहाँ पे न्यू दिल्ली के अंदर कॉन्फ्रेंस की गई थी। फर्स्ट मीटिंग जो थी 1985 के अंदर वो की गई थी आपकी कोलंबो के अंदर, श्रीलंका के अंदर, और जिसके साथ में यहाँ पे उसका फाउंडेशनल जो थी वहाँ पे डिस्कशन हुआ था। इसके बाद में आता है आपका area of cooperation among SAARC nation, कि किन एरियाज़ पे ये, ये जो नेशंस होते हैं काम करते हैं। तो इसके अंदर आता है आपका फर्स्ट आता है आपका एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के अंदर आता है SAARC focuses on capacity building programme for farmers, promoting sustainable agricultural practices and addressing common challenges such as climate change, water management and pest controls. अब एग्रीकल्चर के अंदर बात की जा रही है कि एग्रीकल्चर में किस तरीके से फोकस करते हैं, कि किस तरीके से आने वाले टाइम में काम करेंगे, फार्मर्स के वेलफेयर के बारे में बात करते हैं, किस तरीके से एग्रीकल्चर प्रैक्टिस को ये अच्छे तरीके से करेंगे ताकि वो सस्टेनेबल मैनर के अंदर हो। साथ में ये इन प्रॉब्लम्स को यहाँ पे टैकल करता है, जैसे कि क्लाइमेट चेंज हो गया, वाटर मैनेजमेंट हो गया, पेस्ट कंट्रोल हो गया, तो ये सब प्रॉब्लम्स भी यहाँ पे टैकल की जाती है। सेकेंड एरिया आता है आपका एजुकेशन, कल्चर एंड स्पोर्ट्स। अब एजुकेशन के अंदर आता है आपका SAARC facilitate student and faculty exchange programme, provide scholarship among member countries to celebrate the rich diversity to of culture, tradition and heritage in the region. It organise sports tournament, competition and event to promote sportsmanship. अब इसके अंदर ये बात बोली जा रही है कि एजुकेशन की फील्ड में अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो हमारे सार्क नेशंस होते हैं ना, ये स्कॉलरशिप्स प्रोवाइड करवाते हैं। यहाँ पे अगर किसी भी कंट्री का कोई बच्चा है और उसको दूसरी कंट्री में जाके पढ़ना है और उसके पास इतनी फ़ी नहीं है, तो वो क्या होता है, वहाँ पे स्कॉलरशिप दी जाती है। साथ में यहाँ पे जो वेरियस जो है गवर्नमेंट जो है वो प्रोग्राम वहाँ पे चला रही है।
अगर हम बात करें कल्चर की फील्ड में तो एक दूसरे के कल्चर को वहाँ पे अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है। स्पोर्ट्स के अंदर भी यहाँ पे स्पोर्ट्स टूर्नामेंट करवाए जाते हैं, कॉम्पिटिशन्स किए जाते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर। तो इस तरीके से ये लोग कॉरपोरेशन करते हैं in the field of education, culture and sports. Third point आता है आपका health, population and child welfare. दो joint initiative capacity building programme and research sharing, SAARC address common health challenges. अब यहाँ पे कॉमन हेल्थ चैलेंजेस को यहाँ पे टैकल किया जाता है। इसके अंदर मैटरनल एंड चाइल्ड हेल्थ आती है, वर्कर्स की हेल्थ आती है, उनको इम्प्रूव किस तरीके से करेंगे, wellbeing of population across region. अब जो भी आपका वेलबींग के बारे में यहाँ पे बात की जाती है रीजन के। इसके बाद में आपका फोर्थ एरिया ऑफ कोऑपरेशन आता है the environment and meteorology. SAARC address climate change. अब सार्क के अंदर यहाँ पे फोकस किया जाता है जो भी क्लाइमेट चेंज हो रहा है, एसिड रेन हो रही है, इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है, तो इन सब पे यहाँ पे इसको यहाँ पे एड्रेस किया जाता है। It facilitate the exchange of knowledge and resource to mitigate environmental risk and enhance resilience in the region. अब इसके अंदर ये बोला जा रहा है कि जो भी इसके अंदर फैसिलिटेट किया जाता है, नॉलेज एक्सचेंज होता है, रिसोर्सेज एक्सचेंज होता है, जिससे जो भी इन्वायरमेंट है उस पर कोई भी आगे हार्म ना हो। फिफ्थ पॉइंट आता है रूरल डेवलपमेंट की जो एरिया ऑफ कोऑपरेशन है उसमें रूरल डेवलपमेंट भी यहाँ पे इंक्लूड किया गया है, जिसके अंदर बात की जाती है जैसे कि एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी को अच्छे से और बढ़ाना, रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करना, साथ में लिवलीहुड ऑफ अपॉर्चुनिटी वहाँ पे प्रोवाइड करवाना। सिक्स पॉइंट आता है टूरिज्म। टूरिज्म के अंदर यहाँ पे आता है it facilitate the sharing of best practices, data and expertise to enhance tourism. Tourism को अच्छे करने की बात की जा रही है। अगर किसी पर्सन को यहाँ पे किसी दूसरी कंट्री के अंदर वहाँ पे उसे विजिट करना है तो वो अच्छे उसको एक टूरिज्म की फैसिलिटी वहाँ पे गवर्नमेंट जो प्रोवाइड करवाए। साथ में यहाँ पे सस्टेनेबिलिटी होनी चाहिए, इकोनॉमिक बेनिफिट्स होना चाहिए कंट्री का, और साथ में यहाँ पे क्रॉस बॉर्डर जो ट्रैवल है वो भी इजीली हो पाए। जैसे कोई पर्सन है इंडिया का और उसको मालदीव्स के अंदर जाना है तो जो क्रॉस बॉर्डर ट्रैवल हो रहा है तो ये अच्छे तरीके से हो पाए, तो ये सब आता है आपका टूरिज्म के अंदर, ये कवर होता है। फिर आता है यहाँ पे transport. It promote joint project. अब ट्रांसपोर्ट के अंदर जो जॉइंट प्रोजेक्ट्स है वो उसको प्रमोट किया जाता है, ट्रेड फैसिलिटेशन दी जाती है, ट्रे ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर्स यहाँ पे इम्प्रूव किए जाते हैं, ट्रेड इकोनॉमिक इंटीग्रेशन यहाँ पे स्टार्ट की जाती है। तो ये आता है आपका ट्रांसपोर्ट। एट पॉइंट आता है आपका कोऑपरेशन का science and technology. S N T में आता है आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट किस तरीके से करेंगे, कंट्री के अंदर इकोनॉमिक ग्रोथ किस तरीके से की जाएगी, तो ये आता है आपका एस एन टी के अंदर। कम्युनिकेशन।
कम्युनिकेशन के अंदर आता है कि ये किस तरीके से प्रमोट करेंगे जिससे कनेक्टिविटी हो सके, मतलब डिफरेंट जो कंट्रीज़ है उनके बीच में किस तरीके से कनेक्टिविटी रहने वाली है, डिजिटल इंक्लूजन कैसे होगा, एक्सेस टू कम्युनिकेशन सर्विसेज, जो एक दूसरे से अगर हम जो कम्युनिकेशन करते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में हो रहा है तो वो किस तरीके से की जाएगी, तो ये आता है आपका कम्युनिकेशन के अंदर। Women and development, it facilitate resource mobilization to advance gender equality, women's empowerment and social inclusion, promoting their active participation in economic growth and social development. अब इसके अंदर बोला जा रहा है कि जो भी आज के टाइम में विमेन है तो विमेन को यहाँ पे जेंडर इक्वालिटी होना चाहिए, जेंडर बायसनेस नहीं होना चाहिए, जेंडर को प्रमोट करना है, विमेंस को यहाँ पे उनको विमेन एम्पावरमेंट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें प्रमोट करना है कि वो काम करें, सोशल इंक्लूजन होना चाहिए, उनका एक्टिव पार्टिसिपेशन दिखाना है हमें इकोनॉमी के अंदर, सोशल डेवलपमेंट करना है, तो ये आएगा आपका विमेन इन डेवलपमेंट में। इसके बाद में आता है आपका prevention of drug and trafficking, drug abuse. SAARC facilitate cooperation among member nation in preventing drug trafficking. अब इसके अंदर ये बोला जा रहा है कि जो भी हमारे सार्क नेशन है उनका ये एम रहता है कि वो प्रिवेंट कर सकें, बिल्कुल ख़त्म कर सके ड्रग ट्रैफिकिंग को, abuse through the information sharing, law enforcement, collaboration and awareness campaign. तो इस चीज़ को कम करने के लिए जो यहाँ पे ड्रग अब्यूज़ होता है, ड्रग ट्रैफिकिंग होता है, उन सब चीज़ों को कम करने के लिए यहाँ पे इस टाइप के लॉ बनाए गए हैं। डिफरेंट कंट्रीज़ जो है वो कोलैबोरेट करती है और यहाँ पे अवेयरनेस फैलाती है सोसाइटी के अंदर। तो यहाँ पे कैंपेन्स जो है वो देखने को मिलते हैं। इसके बाद में आता है आपके सार्क के ऑब्जेक्टिव्स। तो ऑब्जेक्टिव्स के अंदर यहाँ पे कुछ पॉइंट्स यहाँ पे मेंशन किए गए हैं कि सार्क के ऑब्जेक्टिव क्या होता है। तो फर्स्ट आता है आपका कि वेलफेयर कर सके पीपल के, पीपल के वेलबींग के लिए होना चाहिए, मतलब उनके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को अच्छा करना है। दूसरा पॉइंट आता है कि यहाँ पे वो प्रमोट कर सके इकोनॉमिक की ग्रोथ को, इकोनॉमी की ग्रोथ अच्छी होनी चाहिए, सोशल एडवांसमेंट होना चाहिए, कल्चर की डेवलपमेंट होनी चाहिए, जिससे कि जो भी एक पर्सन है वो अच्छे तरीके से उस डिग्निटी के साथ में वहाँ पे अच्छे से जी सके। थर्ड आता है आपका to encourage and reinforce social South Asian countries, self reliance होना चाहिए, आत्मनिर्भर उन कंट्रीज़ को यहाँ पे बनाना है। इसके बाद में फोर्थ आता है कि जो डिफरेंट कंट्रीज़ है वो एक दूसरे की यहाँ पे डिसीजन मेकिंग में रिस्पेक्ट करे, एक दूसरे पे वहाँ पे ट्रस्ट करे। फिर फिफ्थ पॉइंट यहाँ पर आता है एक्टिव कोऑपरेशन होना चाहिए, म्यूचुअल एड्स होनी चाहिए। जब भी किसी कंट्री को दूसरी कंट्री की नीड हो तो वहाँ पे वो एकदम से उसकी हेल्प करने के लिए आगे आना चाहिए। इसके बाद में आता है कि एक दूसरे कंट्रीज के साथ में यहाँ पे कोलैबोरेशन करके चलना है, एमर्जिंग नेशंस और साथ में म्यूचुअल कोऑपरेशन होना चाहिए इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स के अंदर, जिससे कि आने वाले जो कॉमन इंटरेस्ट है उन सभी पे वहाँ पे इश्यूज़ पे साथ में चल के काम किया जा सके। To collaborate with regional and global groups with that similar goal, जो भी आपके सिमिलर गोल्स हो तो उनके लिए साथ में वहाँ पे काम किया जा सके।
इसके बाद आता है आपका सार्क प्रिंसिपल्स। तो प्रिंसिपल्स के अंदर आपका फर्स्ट आता है sovereignty equality. It is based on the principle of sovereignty equality of all its member regardless of their size और पावर। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर किसी कंट्री का यहाँ पे पॉपुलेशन कम है तो उसको दबाया जाए, नहीं, तो सभी कंट्रीज़ को वहाँ पे इक्वल राइट मिलना चाहिए। उनके पास में एक अच्छा एक प्रिंसिपल है कि वो एक अच्छे तरीके से अपने वहाँ पे पर्सपेक्टिव को वहाँ पे दे सके, अपने डिसीजन को वहाँ पे रख सके। तो ये सब आता है आपका इक्वालिटी के अंदर। सेकेंड पॉइंट आता है आपका territorial integrity. The principle of integrity, this means that it respect the established border of all member state and recognise their right to govern themselves. अब इसके अंदर ये बात बोली जा रही है कि कोई भी कंट्री किसी दूसरी कंट्री के जो इंटरनल अफेयर्स है उसके अंदर वहाँ पे इंटरफेयर ना करे। तो जो भी आपकी कंट्रीज़ की बॉर्डर है उसके अंदर वहाँ पे उन कंट्रीज़ का ये राइट बनता है कि वो अपनी गवर्नमेंट को ईजीली और अच्छे तरीके से वहाँ पे चला सके। थर्ड पॉइंट आता है आपका म्यूचुअल बेनिफिट्स। म्यूचुअल बेनिफिट्स के अंदर आता है all initiatives and programme undertaken by the organisation are design to bring advantage to all member states. अब इसके अंदर है कि सभी का म्यूचुअल बेनिफिट होना चाहिए, इस तरीके से वहाँ पे डिसीजन मेकिंग लिया जाएगा। फोर्थ आता है आपका नॉन इंटरफेरेंस। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि अगर किसी कंट्री के अंदर इंटरनल अफेयर है तो उसके अंदर दूसरी कंट्री को वहाँ पे इंटरफेयर नहीं करना है। तो किसी भी कंट्री का कोई मैटर है तो उसके अंदर दूसरी कंट्री को वहाँ पे नहीं बोलना है, जिससे उनके बीच में एक डिस्प्यूट वहाँ पे क्रिएट ना हो। इसके बाद में यहाँ पर आता है आपका सार्क सिग्निफिकेंस। सार्क के सिग्निफिकेंस में आता है आपका फर्स्ट है regional cooperation, trade and economic growth, social and cultural connectivity, development initiatives. Regional cooperation में आता है आपका कि किस तरीके से वहाँ पे जो भी आपके रीजन है उसके अंदर पीस किस तरीके से लेके आ, आ सकेंगे, स्टेबिलिटी किस तरीके से लानी है और प्रॉस्पेरिटी। ट्रेड सेकंड पॉइंट में आता है ट्रेड एंड इकोनॉमिक ग्रोथ, जिसके अंदर आता है आपका कि जो भी आपकी कंट्रीज़ है उसके अंदर किस तरीके से ट्रेड को वहाँ पे इंक्रीज़ करना है, इन्वेस्टमेंट करनी है कंट्रीज़ के अंदर और जिससे उनकी इकोनॉमिक ग्रोथ अच्छे से हो। थर्ड पॉइंट आता है सोशल एंड कल्चरल कनेक्टिविटी। तो इसके अंदर आता है कि जो भी किसी भी कंट्री के अंदर जिस भी टाइप का वहाँ पे कल्चर को फॉलो किया जाता है तो उन सभी के फेस्टिवल्स को वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाए, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स होने चाहिए। तो ये आता है आपका सोशल के अंदर। फोर्थ पॉइंट आता है डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स, जिसके अंदर आता है it support development initiatives in various sector. तो डेवलपमेंट किस सेक्टर्स में करने हैं, एजुकेशन की फील्ड में, हेल्थ, एग्रीकल्चर, टेक्नोलॉजी, तो इन सभी फील्ड के अंदर वहाँ पर डेवलपमेंट होनी चाहिए। फिफ्थ आता है peace building and conflict resolutions. इसमें आता है कि किसी भी कंट्री के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स वहाँ पे नहीं होना चाहिए, पीस वहाँ पे पीस लेकर आनी है। सिक्स पॉइंट आता है regional security. It foster cooperation on regional securities issues including, अब इसके अंदर आता है जैसे कि सिक्योरिटीज़ में हो गया, ड्रग ट्रैफिकिंग नहीं होना चाहिए, ट्रांसनेशनल क्राइम्स नहीं होने चाहिए, सिक्योरिटी होनी चाहिए सभी मेंबर नेशंस की। सेवन्थ आता है environmental conservation. SAARC promote cooperation on environmental issues, जैसे कि इसके अंदर आता है आपका पॉल्यूशंस हो गया, नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट हो गया, सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो गया, तो किस तरीके से इन्वायरमेंट को बचाया जाएगा, तो ये आता है आपका सेवन्थ में। एट पॉइंट में आता है आपका डिजास्टर मैनेजमेंट, जिसके अंदर ये देखा जाता है कि किस तरीके से हम अपने आप को प्रिपेयर करेंगे, अगर कोई कि, किसी भी टाइप का डिजास्टर होता है तो उसका किस तरीके से रिस्पॉन्स होगा, रिकवरी कैसे होने वाली है, तो ये सब इसके अंदर कवर होता है। इसके बाद में आता है चैलेंजेस फेसिंग सार्क नेशन। अब चैलेंजेस इसके अंदर क्या आता है, फर्स्ट आता है आपका पॉलिटिकल टेंशन, जिसमें आता है आपका जैसे कि किसी भी स्टेट्स के बीच में, किसी भी जो आपके मेंबर नेशन है उनके बीच में अगर कोई डिस्प्यूट्स है, कोई कॉन्फ्लिक्ट्स है, तो उस वजह से क्या होता है, एक अच्छा डिसीजन मेकिंग वहाँ पे नहीं लिया जाता। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल लिया गया है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो है थोड़ी टेंशन है, वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स है दोनों के, दोनों नेशन के बीच में। तो इससे क्या होता है, अब जैसे कि इंडिया ने कोई डिसीजन में उन्होंने हाँ किया बट पाकिस्तान उसमें एग्री नहीं करता है, इन केस अगर पाकिस्तान ने एग्री कर दिया तो इंडिया एग्री नहीं करता, तो ये चीज़ वहाँ पे पॉलिटिकल टेंशन देखने को मिलती है। सेकेंड आता है lack of infrastructure and connectivity. Poor physical infrastructure such as limited road and railway network. अब इसमें क्या आता है कि जैसे कि अगर हमें किसी नेशन को वहाँ पे अगर कुछ किसी भी चीज़ का वहाँ पे अगर कुछ प्रोवाइड करना है तो इसमें क्या है आपका जो कम्युनिकेशन है वो ठीक तरीके से नहीं हो पाता। लिमिटेड रोड्स है क्योंकि जो आपका रेड रोडवेज़ हो गया, रेलवेज़ हो गया, वो अच्छे तरीके से वहाँ पे काम नहीं करता, इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। तो ये लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे आता है जिससे वो कनेक्टिविटी जो होती है वो लूज़ हो जाती है। थर्ड आता है लिमिटेड रिसोर्स, जैसे कि सार्क नेशन है उनके पास में एक लिमिटेड रिसोर्स है, lack of adequate financial and human resources as well as इसके पास में इतना अच्छा अचीव जो है पोटेंशियल वो नहीं कर पाते। फोर्थ आता है competing interest, the diverse interest and priorities of SAARC member state as well as their individual relation with their external power have sometime overshadowed their regional agendas. इसके अंदर आता है कि जैसे कि एक दूसरे के साथ में कंपटीशन का नेचर रहता है नेशंस का, तो इसमें क्या होता है एक ये इनके बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट का एक मेजर जो है चैलेंजेस देखा जाता है। इसके बाद में आता है conclusion. The South Asian Association for Regional Cooperation aims to promote economic and regional integration among its member state. अब इसके अंदर ये बात बोली जाती है कि जो इनका एम है वो क्या है कि ये प्रमोट करे इकोनॉमिक ग्रोथ को, रीजनल इंटीग्रेशन को अमंग मेंबर स्टेट्स।
अब यहाँ पे जितने भी मेंबर स्टेट्स हैं ये हमने मेंशन कर दिया है। Despite its potential SAARC has faced lot of challenges. अब इसके अंदर बहुत सारे चैलेंजेस भी यहाँ पे देखने को मिलते हैं। अब चैलेंजेस के अंदर जैसे कि आता है आपका पॉलिटिकल टेंशन्स बिटवीन मेंबर, और साथ में इकोनॉमिक कोऑपरेशन नहीं हो पाता रीजनल डेवलपमेंट की वजह से, एफर्ट्स टू एनहेंस कनेक्टिविटी। अब यहाँ पे जो कनेक्टिविटी है वो एक कनेक्टिविटी अच्छे से बन नहीं पाती, trade and people to people exchange जो है वो वहाँ पे नहीं हो पाता। While SAARC has facilitated dialogue and cooperation on various front including health and environment, achieving its full potential requires. अब इसके अंदर बात ये बोली जा रही है कि इन सभी जो आपने चैलेंजेस के बारे में बात की, अगर उन सभी चैलेंजेस को अगर हम साइड में हटा के बात करें तो ये जो आपका सार्क नेशन है इसके अंदर इन लोगों ने यहाँ पे जो, अ, किन चीज़ों में यहाँ पे अचीव किया है, जैसे कि हेल्थ के, अ, जो हेल्थ का पॉइंट हो गया उसमें यहाँ पे अचीव किया है, एनवायरनमेंट में अचीव किया है, तो ये सब पॉइंट जो है फुल पोटेंशियल के साथ में इन लोगों ने अचीव किया है। साथ में आता है इनका जो यहाँ पे जो मेंबर स्टेट्स है, यहाँ पे अगर अच्छे से ट्रस्ट रहता है और कोलैबोरेशन होता है, मतलब मेंबर नेशंस में एक ट्रस्ट रहता है, तो ये आगने वाले जो और भी ऑब्जेक्टिव्स हैं अच्छे से उसको अचीव कर पाएँगे। तो ये आता है इसका कंक्लूजन। तो आज की वीडियो में हमने सार्क नेशन के बारे में देखा है, साथ में यहाँ पे जो सार्क नेशन के ऑब्जेक्टिव होते हैं, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स होते हैं और इसके अंदर जो चैलेंजेस है, तो ये सभी हमने यहाँ पे आज की वीडियो में बात की है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पे नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.